Hello dear students, welcome in Dream High Academy. तो कल जैसा कि हमने किया ACCOUNTANCY का जो लेक्चर किया था हमने कल, वहाँ पे हमने ए, कुछ चीज़ें सीखी, बेसिक्स क्लियर किया। आज भी कुछ टर्म्स सीख लेंगे, कुछ टर्म्स क्लियर कर, कर लेंगे जो आपकी अकाउंटिंग में आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद इस लेक्चर के बाद आप खुद ही इस कैपेबल हो जाएंगे कि आप अकाउंटिंग वहाँ से ही बता देंगे कि क्यों अकाउंटिंग हम करते हैं, ठीक है ना, क्यों अकाउंटिंग हम करते हैं। कल का जो लेक्चर था उस पर हमने कुछ बेसिक चीज़ें सीख ली। सबसे पहले हमने देखा जब भी कोई बिजनेस सेटअप करना होता है उसमें सबसे पहले जो रिक्वायरमेंट होती है वो कैपिटल की होती है। और हमने देखा capital is that amount of money, ठीक है ना, capital is that amount of money जिससे हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं। और ये कैपिटल बिजनेस का अपना नहीं होता है, बल्कि बिजनेस में इंट्रोड्यूस करता है कोई बंदा, उसको हम बिजनेसमैन कहते हैं, उसको हम ओनर कहते हैं। इसीलिए इस कैपिटल को हम ओनर्स इक्विटी भी बोलते हैं। ओके क्लियर। तो उसके बाद हमने ये भी देखा कि कैपिटल जो है बिजनेस की, ये बिजनेस के लिए ये लायबिलिटी होती है। किसी भी बिजनेस के लिए कैपिटल लायबिलिटी होती है, क्योंकि ये बिजनेस का अपना पैसा नहीं होता है, ये बिजनेसमैन का पैसा होता है, ठीक है ना, प्रोपराइटर का ये पैसा होता है, बिजनेस का अपना पैसा नहीं होता। और इसी कैपिटल की वजह से, इसी कैपिटल की वजह से हमारे बिजनेस में एसेट्स आ जाते हैं। तो हमने कल देखा टेंजेबल एसेट्स और ना इंटेंजिबल एसेट्स, ठीक है ना। आज हम इन एसेट्स को आगे और देख लेंगे। हमने एसेट्स को क्या डिफाइन किया कि एसेट्स का कोई इकोनॉमिक बेनिफिट हो, यानी कि ये इकोनॉमिक रिसोर्सेज होते हैं, आगे जाके हम इनको कन्वर्ट कर सकते हैं कैश में जब भी हमें चाहिए, ठीक है ना। चलिए फिर आज देखेंगे on the basis of time frame. कल हमने देखा on the basis of physical existence assets की टाइप, आज देख लेंगे हम on the basis of time frame. एक टाइप का एसेट आप लोगों के पास नॉन करंट एसेट्स मिलेंगे, दूसरा करंट एसेट्स। ओके, अब आपको पता है कि एसेट क्या होता है। एसेट बिलोंग करता है बिजनेस को, या बिजनेस का होता है, बिजनेस के लिए इकोनॉमिक रिसोर्स होता है ये। ओके, तो नॉन करंट एसेट्स क्या होते हैं, इनका दूसरा नाम फिक्स्ड एसेट होता है, लॉन्ग टर्म एसेट्स होता है। ये ऐसे एसेट्स होते हैं जो बिजनेस में आ जाते हैं या जिनको बिजनेस एक्वायर करता है, परचेज करता है, किस पर्पज़ के लिए, क्या बेचने के लिए नहीं कि इसको हम दो, यानी कि रीसेल जल्दी नहीं करेगा, बल्कि सिर्फ यही पर्पज़ होता है कि ये हमारे बिजनेस को बेनिफिट करे, ठीक है ना, बिजनेस को लॉन्ग टर्म के लिए बेनिफिट करे। फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल दूं मैं आपको, आपने कोई मशीनरी लाई, आपके लिए गुड्स को मैन्युफैक्चर करना, आपने बोला मैं एक ऐसी मशीन लाऊंगा जिससे मैं खुद ही गुड्स मैन्युफैक्चर करूं, तो क्या आप इसको जल्दी सेल कर लेंगे, बेच डालेंगे? नहीं, आप इसको बिजनेस पे ही रखेंगे। क्यों? और ये आपका एसेट है, asset because it has the economic, it is the economic it is the economic resource और ये आपके ही बिजनेस का है, so it is asset for your business. Okay, so non current assets या फिक्स्ड एसेट्स वो एसेट्स होते हैं which are held by the business for long period of time, max minimum more than one year ये बिजनेस इसको रखता है अपने पास। Those assets which are not to be converted into cash within one year, इसको ऐसे एसेट्स को हम फिक्स्ड एसेट्स बोलते हैं या नॉन करंट एसेट्स बोलते हैं। एग्जाम्पल में अगर हम बात कर लेंगे लैंड, लैंड इसकी ओके आ, आपको समझ आ रहा है लैंड, ठीक है ना। लैंड भी आप परचेज कर लोगे बिजनेस का, बिजनेस के ही कैपिटल से आपने परचेज किया, ठीक है, बिजनेस के ही पैसे से आपने परचेज किया लैंड को, तो ये आपका एसेट बन गया। क्या आपको लैंड आप जल्दी कन्वर्ट करोगे कैश में? नहीं, क्योंकि ये आपका फिक्स्ड एसेट है, आप इसको बहुत टाइम के लिए रखोगे। बिल्डिंग आपने कोई लाई, क्या आप बार बार इस बिल्डिंग को चेंज करोगे? नहीं, आप ऐसा नहीं करोगे, तो ये आप लोगों का फिक्स्ड एसेट है। और एक फर्नीचर, अगर आप फर्नीचर से डील नहीं करते, आपका बिजनेस फर्नीचर के रिलेटेड नहीं है, तब ये आपका फिक्स्ड एसेट होगा। हाँ, किसी फर्नीचर वाले जो फर्नीचर से डील करता है उसके लिए करंट एसेट होगा फर्नीचर, क्योंकि वो इसको बार बार सेल करेगा, यानी कि एक साइड से लाएगा और दूसरे साइड से इसको सेल करने की कोशिश कर लेगा। बट अगर फर्नीचर आप इस पर डील नहीं करते, आपका कोर बिजनेस नहीं है, ठीक है ना, फर्नीचर आपने लाया है ताकि आप इससे और भी इनकम जनरेट कर सकते हो या आपके बिजनेस में थोड़ा ईजनेस आएगी, कंफर्टनेस आएगी, तब ये आपका फिक्स्ड एसेट है। ओके, तो आप अक्सर देखते होंगे फर्नीचर फिक्स्ड एसेट पे रखते हैं, बट नहीं, अगर कोई फर्नीचर किसी की फर्नीचर की दुकान है, वो फर्नीचर के साथ डील करता है, तब जाके ये इसका करंट एसेट है। अब आगे हम देखेंगे करंट एसेट क्या होता है। दूसरा करंट एसेट, इसका दूसरा नाम है शॉर्ट टर्म एसेट्स। ये ऐसे एसेट्स होते हैं जिनका कैश में कन्वर्ट होना बहुत ज़रूरी है। बिजनेस इनको बिजनेस में इसलिए लाता है ताकि इनको कन्वर्ट कर सके कैश में, इनको कन्वर्ट कर सके कैश में, ठीक है ना। बहुत जल्द लिक्विडिटी इनकी बहुत अच्छी होती है। लिक्विडिटी का मतलब होता है जब भी कोई चीज़ को हम कैश में कन्वर्ट करते हैं तो कितनी जल्दी से, कितनी तेज़ी से वो कन्वर्ट होता है कैश में। Okay, so those assets which are converted into cash within one year, एक साल में ये कन्वर्ट होने चाहिए कैश में। जैसे आपने स्टॉक लाया, स्टॉक सपोज आपके पास कोई इलेक्ट्रिक दुकान है, ठीक है ना, आपने वहाँ पे जो स्टॉक लाया वो आप कोशिश कर लोगे कि ये सेल हो जाए, एक साल के ही अंदर अंदर ये सेल होना चाहिए। Okay, cash in hand, cash in bank, ये ऑलरेडी कैश में कन्वर्ट है, कैश तो कैश में ही कन्वर्ट है, ये आपका करंट एसेट है, ठीक है ना। डेटर्स, अब देखो डेटर्स क्या होते हैं। डेटर्स वो पर्सन होंगे जिनको आपने उधार में सामान दिया होगा, ठीक है ना, जिनको आपने उधार में दिया होगा। ओके, अब लायबिलिटी में आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा। सो डेटर्स कौन से लोग हो सकते हैं? आपके कस्टमर्स हो सकते हैं, ठीक है ना, डेटर्स आपके कस्टमर्स हो सकते हैं और ये एसेट है क्योंकि आप जब चाहे इनसे पैसा मांग सकते हो। यूजुअली आप एक साल के ही अंदर इनको बोलोगे चलो भाई मैं आपको सामान देता हूँ, एक साल के अंदर आप इसका, अ, मुझे पैसा देना जो भी है। ओके, उसके बाद प्रीपेड एक्सपेंस। प्रीपेड एक्सपेंस क्या होता है? दो इसको आप कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते, बट प्रीपेड एक्सपेंस हम ये मानते हैं कि ये वो खर्चा है जो हमारा इस साल का नहीं है, ठीक है ना, यानी कि इस साल का नहीं है, ये अगले साल का खर्चा है, लेकिन मैंने इसी साल का किया तो इसका बेनिफिट मैं अगले साल एंजॉय कर लूँगा, इसका बेनिफिट मैं अगले साल एंजॉय कर लूँगा। इस साल तो ये मुझे मतलब इस साल का जो ये खर्चा हुआ है ऑलरेडी, बट ये इस साल का खर्चा नहीं है, ये मैंने प्रीपेड एक्सपेंस किया है, पहले ही इसको एक्सपेंस किया है, तो इसका बेनिफिट मैं आगे जाके उठा लूंगा। Thus it became your asset, ठीक है ना। एक्रूड इनकम, आपने इनकम कमाई है लेकिन अब तक आपने रिसीव नहीं की है, आप जब चाहो इसको आप रिसीव कर सकते हो, मांग सकते हो उससे। Thus it can be also converted into cash within 1 year. तो ये कुछ आपके करंट एसेट्स है और non current assets. Non-current assets, fixed assets, long-term assets. These are those assets which cannot, which are not to be converted into cash within 1 year. Usually हम इनको सेल करने के लिए, रीसेल करने के लिए हम नहीं लाते हैं अपने बिजनेस में, बल्कि इनको हम बहुत टाइम के लिए रखते हैं बिजनेस में। और इनका क्या काम होता है, ये हमें बिजनेस को एक्सपैंड करने में मदद करते हैं, ठीक है ना, बिजनेस की सर्विसेज को अच्छे बनाने में बिजनेस में मदद करते हैं, ठीक है। शॉर्ट टर्म एसेट्स को हर हाल में एनी how इनको कैश में कन्वर्ट होना ही होना है विद इन 1 ईयर। अगर आपका स्टॉक कन्वर्ट नहीं होता है कैश में तो आपका बिजनेस में बहुत नुकसान होगा। अगर आपके डेटर्स नहीं होते हैं कन्वर्ट, मतलब ये बैड डेट बन गए, ये कर्जदार जो है अब आपको पैसा नहीं देंगे, ठीक है ना, कुछ ऐसा इस हिसाब से आपको समझ लेना है इन चीज़ों को। अब आएंगे लायबिलिटीज़ पे। लायबिलिटीज़ क्या होता है? लायबिलिटी कर्जादारी, ओके, ये वो अमाउंट होता है जो बिजनेस ओ करता है। लायबिलिटी देखिए मैंने आपको बता दिया कि जब भी आपने कैपिटल इंट्रोड्यूस किया, बिजनेसमैन ने कैपिटल इंट्रोड्यूस किया अपने बिजनेस में, it became the liability of business, okay. अब ये ऐसा नहीं है ना कि सिर्फ कैपिटल से ही बिजनेस सारा कुछ काम कर सकता है, सारे एसेट्स, सारे एक्सपेंडिचर्स जो भी है सारे कुछ इसी कैपिटल से उठा सकता है, नहीं। कुछ कैपिटल से हमने देखा कि कैपिटल अगर सपोज हमने 10 लाख कैपिटल इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, तो बिजनेस ने इसका यानी कि जो भी चीज़ें किस तरह से एक्सपेंड किया, स्पेंड किया, वो सारा कुछ एक्सपेंडिचर कर लिया। और बिजनेस ने कुछ ऐसा भी सोचा कि मैं अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए कुछ लोन लूँगा, बैंक से लोन लूँगा, लॉन्ग टर्म लोन लूँगा। ओके, तो तो ये भी बिजनेस का अपना पैसा नहीं। ओके, तो बिजनेस किसी और से पैसा मांग रहा है, तो बिजनेस लायबल है कि उसको ये अमाउंट पे करना है बैंक को या जिसको भी, जहां से भी ये कर्जा लेता है। सो लायबिलिटीज़ जनरली दो तरह की आप देख लोगे, एक होती है इंटरनल लायबिलिटी और ये फिक्स्ड लायबिलिटी होती है, इंटरनल लायबिलिटी या फिक्स्ड लायबिलिटी। दूसरी होती है एक्सटर्नल लायबिलिटी। जब भी आप कैपिटल इंट्रोड्यूस करते हो बिजनेस में, this is your internal liability. Your नहीं मतलब आपके बिजनेस की इंटरनल लायबिलिटी है, ठीक है, क्योंकि ये बिजनेसमैन ने लाया है कैपिटल और ये बिजनेसमैन का ही पैसा है और बिजनेसमैन रखा है, ठीक है ना। तो ये इंटरनल लायबिलिटी बन गई बिजनेस की। एक्सटर्नल लायबिलिटी हर वो कर्जदारी जो बिजनेस आउटसाइड द बिजनेसमैन, ठीक है, पैसा लाता है, उसको हम एक्सटर्नल लायबिलिटी बोलते हैं। सपोज देखिए, इंटरनल लायबिलिटी आपको समझ आया होगा कि वो लायबिलिटी कैपिटल is, यानी कि सिर्फ और सिर्फ कैपिटल आपकी इंटरनल लायबिलिटी है, क्योंकि बिजनेस बिजनेसमैन को ही ओ करता है ये पैसा, एक्सटर्नल आउटसाइड बिजनेसमैन ओ नहीं करता। जब भी आउटसाइड बिजनेसमैन ओ करता है, वो किसी और को अदर देन बिजनेसमैन ओ करता है पैसा, तब हम इसको एक्सटर्नल लायबिलिटी में डालते हैं, तब हम बोलते हैं कि ये एक्सटर्नल लायबिलिटी बन गई, इसकी बिजनेस की एक्सटर्नल लायबिलिटी बन गई। तो देखो एक्सटर्नल लायबिलिटी भी दो तरह की होती है, long term, short term liability. Obviously बात है, लॉन्ग टर्म वो लायबिलिटीज होती है जो बिजनेस जो बिजनेस के लिए लायबिलिटी होती है और ये पेबल होता है after a period of more than one year, यानी कि एक साल में इसको वापस नहीं करना होता है ये amount, but more than one year. Short term और करंट लायबिलिटीज वो लायबिलिटीज वो कर्जादारी होती है जब बिजनेस को पे करना होता है within one year. Okay, examples की बात लेंगे, आपने बैंक से लोन लिया, लॉन्ग टर्म लोन, पाँच साल का लोन लिया, दस साल का लोन लिया, तो आपको ये वापस नहीं करना एक साल में ही, एक साल के ही अंदर आपको वापस नहीं करना। डिबेंचर्स होते हैं, बॉन्ड्स एंड डिबेंचर्स होते हैं, ये भी आपकी लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज में आएगा। ओके, शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज की एग्जांपल लेंगे, शॉर्ट टर्म लोन, एक ईयर सिक्स मंथ्स का लोन आपने बिजनेस से लिया, इमीडिएट लोन, ठीक है ना। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, ये क्या होता है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस? ये कुछ एक्सपेंस आपका खर्चा होता है, और आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है कि ये ऐसा एक्सपेंस है जो बिजनेस पे ड्यू हुआ है और अब तक बिजनेस ने इसको पे नहीं किया। बिजनेस को ये पे करना है, कब करना है? इसी अकाउंटिंग पीरियड में ये पे करना है इसको, इसी ईयर में इसको ये पे करना है। सो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस एक ऐसा एक्सपेंस है जो बिजनेस के लिए लायबिलिटी है, क्योंकि ये पे करना है बिजनेस को, कर्जदारी है, ठीक है ना। ये ड्यू हुआ है ये एक्सपेंस, बट बिजनेस ने अब तक पे नहीं किया, अब इसको पे करना है। So it becomes the external liability, क्योंकि बिजनेसमैन की लायबिलिटी नहीं है ये, it is other than businessman, thus it is external liability. Prepaid expense, prepaid income होता है, सॉरी प्रीपेड एक्सपेंस क्या आएगा? प्रीपेड एक्सपेंस हमने देखा ये एसेट होता है, करंट एसेट होता है हमारा। ओके, प्रीपेड इनकम, आपने कोई इनकम ली है पहले ही लेकिन काम नहीं किया, सर्विस नहीं दिया आपने इसके बारे, जिसके लिए भी आपने इनकम रिसीव की है वो चीज़ उसको नहीं मिली है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये भी लायबिलिटी है, आपने इनकम तो ली है बट काम नहीं किया है, आपको काम करना है, you are liable to work. Okay, जो जिसके लिए भी आपने इनकम ली है, दस ये भी आपकी लायबिलिटी है, ये भी आपकी लायबिलिटी है, ये भी आपकी कर्जादारी है। और बैंक ओवरड्राफ्ट भी, ये बैंक एक फैसिलिटी देता है, ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी देता है, और ये भी जनरली विद इन वन ईयर इसको पे करना होता है बैंक। सो ये आपके नॉन करंट लायबिलिटीज़ में आएंगे। अगर सिंपली मैं आपको बात बोलूं, आपके बिजनेस में ज़्यादातर क्या होता है, हम ये अकाउंटिंग क्यों करते हैं? अकाउंटिंग हम हिसाब किताब रखने के लिए रखते हैं। कौन सा, कौन सा हिसाब करते हैं, अकाउंटिंग किस लिए होती है? अगर आप इन लेमैन लैंग्वेज देखोगे, यहाँ पे हमने देखा एसेट्स और लायबिलिटीज, और सिंपल सी बात है, बिजनेस इसी को देखने के लिए अकाउंटिंग करता है। हमारे पास कितने एसेट्स है और हमारे पास लायबिलिटी कितनी है, कितनी एक्सटर्नल लायबिलिटी है, हमारे पास कितने एसेट्स मौजूद है। इन चीज़ों को हिसाब किस इन चीज़ों का हिसाब रखने के लिए हम अकाउंटिंग करते हैं। ओके, क्लियर। अब आगे देख लेंगे हम और एक कंसेप्ट आप यहाँ पे याद रखोगे, ड्राविंग्स। ड्राविंग्स क्या होता है? हमने देखा बिजनेस और बिजनेसमैन टू सेपरेट एंटिटी है, दो सेपरेट लोग हैं, दो सेपरेट पर्सन है। बिजनेस और बिजनेसमैन, पी से लिखूंगा मैं प्रॉपरेटर, ठीक है ना, या ओनर, ओ से लिखूंगा मैं ओनर। ओके, ओनर्स इक्विटी होती है। हमने देखा ये दो चीज़ें जो है ये अलग अलग होती है, क्योंकि जब भी बिजनेस की ट्रांजैक्शन होती है, ट्रांजैक्शन मैं आगे बता दूंगा क्या होता है, जब भी कोई बिजनेस ट्रांजैक्शन होती है हम ओनर की पर्सनल लाइफ पे ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है ना, तो इस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। इसी तरह जब ओनर कोई पर्सनल काम करता है तो बिजनेस पे भी कोई असर नहीं पड़ता, ये बात क्लियर, ओके, क्योंकि ये दो सेपरेट थिंग है। लेकिन जब ओनर यहां से पैसा निकालता है, बिजनेस से पैसा निकाला, अगर एसेट लाने के लिए निकाला होता, कौन सा एसेट जो बिजनेस के लिए इसको चाहिए था, बिजनेस पे ही रखा, तो ये बिजनेस का ही एक्सपेंस था, बिजनेस का ही एक्सपेंडिचर था। ओके, चाहे फिर आगे देख लेंगे रेवेन्यू, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो भी है।
लेकिन ओनर ने पैसा निकाल दिया यहाँ से, इस बात को आप याद रखना, ये आपका ओनर है, ये आपका बिजनेस है, यहाँ से ओनर ने पैसा निकाला, लेकिन कुछ अपने पर्सनल यूज़ के लिए इसने उस पैसे को लगाया। इस चीज़ को हम ड्राविंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? The amount, that very amount which is withdrawn by the businessman, which is withdrawn by the owner of the business for his personal use is known as drawing. अब आप बोलो मुझे, ये बिजनेस है, ये ओनर है, क्या ड्राइंग लायबिलिटी है या एसेट है बिजनेस का? तो आप बता देंगे ना तो ये एसेट है ना तो ये लायबिलिटी है बिजनेस की। ओके, ना ये एसेट है ना बिजनेस की लायबिलिटी है, बट क्या है, कुछ ना कुछ कम हो रहा है। क्या कम हो रहा है? कैपिटल कम हो रही है। तो क्या हो रहा है? कैपिटल रिड्यूस हो रही है। ओके, कैपिटल कम हो रही है, रिड्यूस हो रही है, बाकी ना एसेट पे कोई फर्क आएगा ना आपके इस पे लायबिलिटी पे कुछ फर्क आएगा। एसेट में कैश कम हो जाएगा, बट ये एसेट तो नहीं है, बजाते खुद ड्राइविंग एसेट नहीं है बिजनेस की। ओके, ना लायबिलिटी है बिजनेस की, क्योंकि न वापस ये अगर ऐसा होता बिजनेसमैन और बिजनेस, अगर बिजनेसमैन इस पैसे को वापस करता तो हम इसको डेटर मानते, बट ये डेटर भी नहीं है बिजनेस का। ओके, ये कैपिटल में रिडक्शन होता है, क्योंकि कैपिटल इसी बिजनेसमैन की होती है और capital is the internal liability, business की इंटरनल लायबिलिटी होती है। सो आप याद रखेंगे सिंपली कि ड्राविंग जो है वो अमाउंट, वो मनी जो बिजनेसमैन निकालता है पर्सनल यूज के लिए, बिजनेस के लिए नहीं यूज करता है वो पैसा, पर्सनल यूज के लिए, अपने यूज के लिए कोई कार लाई, अपने यूज के लिए उसने एसीज लाया, घर के लिए एसी लाया, तो वो अमाउंट हम उसको ड्राविंग बोलते हैं। Drawing is neither an asset of the business not liability of the business, it is just and just reduction in capital. ये बात आप याद रखेंगे, कैपिटल में रिडक्शन होता है। अब देखेंगे जब हमने देखा हमारे पास एसेट्स आए, कैप, लायबिलिटीज देखा हमने किस तरह से होता है। अब देखेंगे एक्सपेंडिचर क्या होता है। अब आप खुद ही बताएंगे, एक्सपेंडिचर वो चीज होता है जिससे आपका कैश बिजनेस से चला जाता है, आपका कैश आउटफ्लो होता है। खर्चा जब करते हो, कैसे करते हो, कैश जाता है आपके बिजनेस से, ठीक है ना, कैश जाता है आपके बिजनेस से, that is the expenditure. और क्यों जाता है कैश, ये आप लोगों ने ऑलरेडी देखा सर, या तो हम एसेट्स लाते हैं, परचेज करते हैं, उससे कैश हमारा जाएगा, यही देखा हमने ऊपर अमाउंट स्पेंड, ठीक है, कैश आउटफ्लो। या ये भी हो सकता है आपने कैश में नहीं लिया, आ, आ, एक्सपेंडिचर तो किया आपने, बट, बट आपकी लायबिलिटी इंक्रीज हुई, ठीक है ना, ओके, या लायबिलिटी इंक्रीज हो सकती है या आपका कैश चला जा सकता है। देखो एक्सपेंडिचर के भी कुछ टाइप्स होते हैं।
जो हमने ऊपर देखा एसेट्स की टाइप्स, अगर आप उसको अच्छे से देख लोगे, क्योंकि हम एक्सपेंडिचर इसी में करते हैं, एक्सपेंडिचर हम यही करते हैं, हम एसेट्स को परचेज करते हैं, ये भी हमारा एक टाइप का एक्सपेंडिचर है। लेकिन कौन से एसेट्स को एक्सपेंड, कौन सा एसेट्स को हम परचेज करते हैं, ये डिपेंड करता है। और यही एक्सपेंडिचर को हम कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में हम देख लेंगे। अभी डेफर्ड एक्सपेंडिचर की बात, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की मैंने बात नहीं की, पहले इन दो को आप समझ लोगे, ये आपको खुद समझ आ जाएगा। कैपिटल एक्सपेंडिचर वो सारे एक्सपेंडिचर्स जो नॉन रिक्वायरिंग इन नेचर होता है, जिनको हमें बार बार नहीं करना होता। जैसे मैंने आपको बोला, आपने कोई फिक्स्ड एसेट लाया, आपने लैंड ली, आपने बिल्डिंग लिया, आपने मशीनरी ली, ठीक है ना, बिजनेस के लिए, तो ये आपको सालों में एक बार करना है, दस साल में एक बार कर लोगे। सो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होते हैं जो आपके बिजनेस का एक्सपेंडिचर है, लेकिन इसको आप बार बार नहीं करते। ये क्यों करते हो आप? ताकि आपकी बिजनेस जो है, आपका बिजनेस इंप्रूव हो जाए, ठीक है ना, ये इंक्रीज कर लेगा इसकी अर्निंग कैपेसिटी। कैसे कर लेगा? आपने कोई मशीनरी लाई तो ऑब्वियसली बात है ये इंक्रीजिंग कैपेसिटी, इसकी अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज करेगी आपकी बिजनेस की, ये ज़्यादा गुड्स मैन्युफैक्चर करेगी, मॉडर्न टेक्नोलॉजी की होगी, यानी कि बहुत सारे मेरिट्स होते हैं इसके। सो कैपिटल एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होता है जिस जो हमें बार बार बिजनेस में करना नहीं होता, और ये हम शो करते हैं balance sheet of the business. ये हमें देखना है trading and profit and loss account, आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे सिर्फ आप इतना याद रखो कि आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है बैलेंस शीट में हम इनको शो करते हैं। ओके, एग्जाम्पल क्या है? फिक्स्ड एसेट्स की एग्जाम्पल आप दोगे, purchase of fixed assets. Fixed assets पे हम जो भी खर्चा करते हैं वो आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर है, क्योंकि अगर fixed expenditure, for example fixed asset में हमने एक ऐसा खर्चा किया कि हमने रिपेयर किया, वो भी आपको कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा, क्योंकि बार बार तो आप रिपेयरिंग ऑफ मशीनरी नहीं करोगे। सो कुछ ऐसे एक्सपेंडिचर्स होते हैं हमारे बिजनेस में जो फिक्स्ड एसेट्स के लिए हम करते हैं या परचेज करते हैं फिक्स्ड एसेट्स को, वो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर में आएगा। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इसी का अपोजिट होता है, ये हमें बार बार करना होता है। ये कौन से एक्सपेंडिचर्स होते हैं? सिंपली ये वो एक्सपेंडिचर्स होते हैं जो हम करंट एसेट के लिए करते हैं। पहले हम करंट एसेट के लिए एक्सपेंडिचर, फॉर एग्जाम्पल हमने गुड्स लाया, हमने स्टॉक लाया, ये हमें बार बार लाना है, हर साल में हमें लाना है, क्योंकि, क्योंकि हमारा मोटिव ही होता है कि हम इन जो करंट एसेट है हमारा उसको कैश में कन्वर्ट कर देंगे, कोशिश करेंगे जल्द से जल्द ये कैश में कन्वर्ट होगा। ओके, सो चलिए Revenue expenditure recurring in nature होता है और expenditure incurred the benefit of which is consumed within the accounting period. ये ऐसे एक्सपेंडिचर होता है जिसका हम बेनिफिट कंज्यूम करते हैं, जिसका बेनिफिट एग्जॉस्ट करते हैं इसी अकाउंटिंग ईयर में, क्योंकि हम जल्द से जल्द इसको कैश में कन्वर्ट करते हैं। ओके, और एग्जाम्पल और एक बात, ये एसेट की बात करी, लेकिन कुछ ये भी एक्सपेंडिचर है, सैलरी आपकी, ठीक है, सैलरी आपकी, आप एम्प्लॉयज़ को सैलरी देते हो और वो हर साल हर महीने में आप इसको खर्च करते हो और that is the recurring in nature, बार बार करनी है आपको। इलेक्ट्रिसिटी बिल हर महीने आपको भरनी है, हर अकाउंटिंग पीरियड में आपको भरनी है। ओके, ऑडिट फीस ये भी आपको, अ, रिकरिंग इन नेचर बार बार होता है ये, ठीक है ना। और ये कहाँ पे शो होता है? Shown in the trading and profit and loss account. आप इस चीज़ को याद रखेंगे कि आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर बैलेंस शीट में शो किया जाता है और आपका जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो आपके trading and profit and loss account में शो होता है। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होते हैं? ये भी एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नेचर के होते हैं, बट ये बहुत हैवी होते हैं, बहुत हैवी होते हैं, जिनको हम एक साल में ही राइट ऑफ नहीं कर सकते हैं। ओके, देखिए, those expenditures which are revenue expenditure in nature but it is benefit is enjoyed for several years. Example से मैं समझा दूंगा, आपको समझ आ जाएगा। जैसे हम ह्यूज एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर करते हैं, एडवर्टाइजिंग पे हम एक्सपेंडिचर किया, हमने बड़ी एक एडवर्टाइजमेंट करी, ठीक है ना, तो ये हमने किया, लेकिन इसका बेनिफिट हम सालों दो तीन चार पाँच छः सात साल के लिए हम इसका जो बेनिफिट है एंजॉय कर लेंगे। एक साथ हम इसको राइट ऑफ नहीं करते हैं अकाउंटिंग पीरियड में, ठीक है ना, इसको more than one accounting period में राइट ऑफ करते हैं। कम कम अमाउंट हम सपोज हमारे पास फाइव करोड़ का एक्सपेंडिचर आया इस पे, इस एडवर्टाइजिंग, इस एडवर्टाइजिंग में, तो हम अगर एक साथ इसको कम कर लेंगे, इसी ईयर में कम कर लेंगे, क्योंकि इसका बेनिफिट एक साल तो नहीं होगा, दो तीन चार साल तक तो रहेगा इस एडवर्टाइजमेंट का इफेक्ट, ठीक है ना। तो इसका जब बेनिफिट हम चार साल तक हम कर लेंगे तो हम एक साल में ही इसको राइट ऑफ क्यों कर लेंगे, हम चार पाँच साल में ही इसको राइट ऑफ कर लेंगे। अगर एक साथ में पाँच करोड़ दिखा दूंगा एक्सपेंडिचर तो मेरा बिजनेस नीचे जाएगा, लो जाएगा, क्योंकि इसका एक जो बेनिफिट है मुझे पाँच साल तक, अगर एक साल में ही मिलता बेनिफिट तो मैं चलो मैं करता राइट ऑफ, यहाँ से कम करता, वहाँ से इंक्रीज होता बेनिफिट, बट ऐसा नहीं है, पाँच साल तक मुझे इसका बेनिफिट मिलेगा तो मैं उन पाँच साल को इसको आराम आराम से हल्का हल्का कम कर दूंगा, राइट ऑफ कर दूंगा। ओके, तो ये थे एक्सपेंडिचर के बारे में। अब हम रिसिप्ट्स के बारे में पढ़ लेंगे। जैसे एक्सपेंडिचर से आपका कैश आउटफ्लो होता है, रिसिप्ट से आपका कैश इनफ्लो होता है, कैश बिजनेस में आ जाता है। चाहे आप कैपिटल रिसिप्ट्स कर लो, चाहे आप रेवेन्यू रिसिप्ट्स कर लो। कैपिटल रिसिप्ट्स क्या होता है? सिंपली जिस तरह से कैपिटल एक्सपेंडिचर हमने पढ़ा, नॉन रिक्वायरिंग इन नेचर होता है, कैपिटल रिसिप्ट्स भी नॉन रिक्वायरिंग इन नेचर होते हैं। ओके, ये बार बार बिजनेस में नहीं आते हैं रिसिप्ट्स। ओके, बार बार ऐसा रेवेन्यू आपको नहीं मिलेगा बिजनेस में। एग्जाम्पल की बात कर लेंगे। सपोज एग्जाम्पल से मैं आपको समझा दूंगा। सपोज मैंने कोई एसेट लाया, कोई मशीनरी लाई, अब वो आउटडेट हुई, मेरे पास मशीनरी जो है वो आउटडेट हुई और मैंने इसको बेच दिया, इसको सेल करी, मैंने इसकी सेल करी, मैंने बेच दिया। और ये अब ये नहीं कि मैं बार बार मशीनरी को बेच दूंगा, नहीं, पाँच साल में एक बार मैंने अब नई मशीन लाई, पुरानी मशीन बेच डाली, तो ये मेरा रेवेन्यू तो आ गया, रिसिप्ट तो आ गया, मेरा कैश इनफ्लो हुआ। लेकिन क्यों हुआ? क्योंकि मैंने मशीनरी बेच दी, मैंने फिक्स्ड एसेट बेच दिया। जब भी मैं फिक्स्ड एसेट बेच दूंगा मेरे पास कैश इनफ्लो आएगा, बट ये मैं बार बार नहीं करूंगा। हर अकाउंटिंग पीरियड में फिक्स्ड एसेट्स को नहीं बेच डालूंगा। जब मैं फिक्स्ड एसेट्स को ही बेच डालूंगा तो मेरा बिजनेस खसाड़े में आ जाएगा। फिक्स्ड एसेट की स्ट्रेंथ होनी चाहिए। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं, मेरी कोई मशीनरी थी, आउटडेट हुई, ठीक है, अब मैंने नई मशीनरी उसके बदले लाई, तो अब क्या हुआ, अब इसका जो कैश इनफ्लो हुआ, इससे कैश इनफ्लो हुआ, वो मेरा कैपिटल रेवेन्यू है, क्योंकि ये रेगुलरली नहीं होगा, कभी कभार होगा। इससे क्या होता है, कैपिटल रिसिप्ट से कैश इनफ्लो होता है, या फिक्स्ड एसेट रिड्यूस होगा या लायबिलिटी इंक्रीज होगी। फिक्स्ड एसेट रिड्यूस होगा वो हमने देखा, मशीनरी बेची, फिक्स्ड एसेट कम हुआ, यहां से कैश इनफ्लो हुआ, ओके। लेकिन लायबिलिटी कैसे इंक्रीज होगी? अरे आप लोगों ने बैंक से लोन लिया, long term, long term loan लिया, तो ये आप बार बार तो नहीं लोगे, ये एक बार लोगे तो ये कैपिटल रेवेन्यू में आएगा। लेकिन लोन लिया मतलब लायबिलिटी इंक्रीज हुई। सो बात आई समझ में। Once they happen, capital expenditure जब हो, कैपिटल रेवेन्यू, कैपिटल रिसिप्ट जब आएगा, इधर लायबिलिटी इंक्रीजेस या फिक्स्ड एसेट डिक्रीजेस होता है। एग्जाम्पल देखो, बैंक लोन, बार बार बैंक लोन नहीं लोगे आप, एक बार बैंक लोन लिया, कैश इनफ्लो हुआ बिजनेस में, लेकिन लायबिलिटी इंक्रीज हुई, ओके। एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस, या ऐसा भी हो सकता है बिजनेसमैन ने कैपिटल इंट्रोड्यूस किया, तो ये बार बार नहीं करेगा, एक बार करेगा, इससे भी कैश इनफ्लो हुआ बिजनेस में, कैश इनफ्लो हुआ मतलब कि रिसिप्ट्स आ गए, लेकिन कौन से रिसिप्ट्स?
इंट्रोडक्शन ऑफ कैपिटल बार बार नहीं होगा, एक बार होगा तो ये कैपिटल रिसिप्ट में आएगा। ये भी तो लायबिलिटी है, कौन सी लायबिलिटी है? Internal liability. बैंक लोन आपकी कौन सी लायबिलिटी है? External liability. कैपिटल आपकी इंटरनल लायबिलिटी है, बिजनेसमैन अपने ओनर को ही ओ करता है ये पैसा। ओके, या सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट, जैसे मैंने मशीनरी की आपको बात बताई, या हम सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट कर सकते हैं। तो सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट जब किया मतलब फिक्स्ड एसेट डिक्रीज होगा, कैश इनफ्लो तो हुआ लेकिन फिक्स्ड एसेट डिक्रीज हुआ, बैंक लोन से कैश इनफ्लो हुआ लेकिन लायबिलिटी इंक्रीज हुई, एडिशनल कैपिटल से भी बैंक कैश इनफ्लो हुआ लेकिन इंटरनल लायबिलिटी इंक्रीज हुई। सो ये आप याद रखेंगे कैपिटल रिसिप्ट्स के बारे में। अब रेवेन्यू रिसिप्ट्स वो रिसिप्ट्स होते हैं, इनका होना बार बार बहुत ज़रूरी होता है, बहुत लाजिम होता है, it is very essential. इससे क्या, देखो कैपिटल रिसिप्ट से क्या हुआ, लायबिलिटी इंक्रीज हुई या फिक्स्ड एसेट आपका डिक्रीज हुआ। रेवेन्यू रिसिप्ट से आपकी इनकम जनरेट होती है और ये होना चाहिए, it is a good sign, okay, it is a good sign for a business. It happens on regular basis, बार बार होगा ये कैश इनफ्लो, बार बार होगा। कैसे बार बार होगा आप खुद बता दोगे। जब हमने बिजनेस में कोई स्टॉक लाया तो जब भी हमारे पास बिजनेस में स्टॉक आया, हमने क्या कोशिश की कि ये जल्द से जल्द सेल हो जाए, तो इससे हमारी इनकम जनरेट होगी। तो इसमें क्या आएगा आपका ऑपरेटिंग इनकम्स और नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स। अब मैं इसको समझाता हूँ थोड़ा आप लोगों को। ऑपरेटिंग इनकम्स क्या होता है, ये डायरेक्ट इनकम होता है, जैसे सेल ऑफ गुड्स आपकी ऑपरेटिंग इनकम होती है, ये वो रेवेन्यू होता है जो आपके कोर बिजनेस से आता है। सपोज आप मोबाइल शॉप, आपको मोबाइल शॉप है, ठीक है ना, जो भी आप इनकम यहाँ से जनरेट होगी, मोबाइल को आप सेल कर लोगे, वो इनकम आपकी ऑपरेटिंग इनकम होती है। सो सेल ऑफ गुड्स आपकी ऑपरेटिंग इनकम होती है और ये बार बार, एक बार आप सेल नहीं करोगे क्योंकि आप स्टॉक बार बार लाते हो, जब आप बार बार लाते हो आपकी ये कोशिश होती है कि ये जल्द से जल्द कैश में कन्वर्ट होगा, ओके, जल्द से जल्द ये सेल हो जाए आपका स्टॉक, तो ये आपका रेवेन्यू रिसिप्ट होता है, बार बार होता है। या नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स, जैसे आपने कोई फिक्स्ड डिपॉजिट करी, बिजनेस का पैसा आपने फिक्स्ड डिपॉजिट में रखा, तो वहां से जो इंटरेस्ट रिसीव होगा वो आप बार बार रिसीव कर लोगे। हालांकि ये कोर बिजनेस का इनकम नहीं है, कोर बिजनेस की इनकम नहीं है, but it is non operating income other than sale of goods, ठीक है ना, other than sale of goods जो भी इनकम आएगी उसको हम नॉन ऑपरेटिंग इनकम बोलेंगे। Okay, so income earned by a business other than sales, वो आपकी नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, ये भी आपकी रेवेन्यू रिसिप्ट पे आएगी। ओके, और इनको शो कहाँ किया जाता है, shown on the income side of the, आप फिलहाल याद रखो कि इनको trading and profit and loss account में हम शो करते हैं। इस चीज़ को आप याद रखो कि इसको हम trading and profit and loss account में शो करते हैं और आपका जो कैपिटल रिसिप्ट्स होता है उनको बैलेंस शीट में हम शो करते हैं। अब उसके बाद एक छोटा सा कंसेप्ट रह गया, ट्रांजैक्शन और इवेंट। आप खुद ही बता देंगे मुझे ट्रांजैक्शन क्या होता है। अरे एसेट मैंने परचेज किया, this is the transaction.
ओके, किसी से मैंने पैसा लिया, this is a transaction. जब भी हम फाइनेंशियल एग्रीमेंट में आ जाते हैं वो ट्रांजैक्शन होती है। ट्रांजैक्शन और इवेंट में क्या फ़र्क होता है? ट्रांजैक्शन भी इवेंट हो, देखो सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा इवेंट क्या होता है। Any happening in the business, इसको हम इवेंट कहते हैं। जो भी बिजनेस में होगा उस सब चीज़ को हम इवेंट बोलेंगे। ओके, ट्रांजैक्शन क्या होती है? वो इवेंट्स, वो इवेंट्स जो सिर्फ मॉनेटरी टर्म्स में हम एक्सप्रेस कर सकते हैं उसको हम ट्रांजैक्शन बोलेंगे। सपोज आपके बिजनेस में एक इवेंट हुआ कि बिजनेस ने मशीनरी को परचेज किया और हम इसको मॉनेटरी टर्म्स में एक्सप्रेस कर सकते हैं, thus it becomes a transaction. Transaction event का ही पार्ट है, ये आपका इवेंट है और ये आपकी ट्रांजैक्शन है। मतलब all transactions are events but all events are not transactions. अब मैं आपको समझाता हूं कैसे इवेंट क्या होता है। सपोज आपने क्या किया, आपने एक इवेंट किया, कोई भी इवेंट, आपने अपने स्टाफ को इंस्ट्रक्शंस दी, ये भी बिजनेस का इवेंट है। क्या आप इसको मनी में एक्सप्रेस कर सकते हो? कितने हजार की इंस्ट्रक्शंस दी? नहीं कर सकते हो। This is event but this is not transaction. So all events are not transactions but all transactions are events. यानी कि वो इवेंट्स जिनको आप मनी में एक्सप्रेस कर सकते हो, that is the transaction of the business. I hope कि आपको ये समझ आया होगा। Thank you very much, thanks a lot. तो आगे कुछ और लेके आएंगे, कल से हम देखेंगे, अब रूल्स भी जान लेंगे इसके। Thank you very much.